हेलो स्टूडेंट्स तो यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन है। डेल्टा आर हमें यहाँ पे डिफाइन करके दिया हुआ है और हमसे सिग्मा डेल्टा आर की वैल्यू पूछी गई है, ठीक है? तो वैल्यू कैलकुलेट करते हैं। तो डेल्टा आर हमारे पास क्या है? डेल्टा आर है। डेल्टा आर हमारे पास है टू आर माइनस वन, यहाँ पे एम सी आर और यहाँ पे वन, ठीक है? ये कितना है? एम स्क्वायर माइनस वन, ये two to the power m और ये एम प्लस वन, ठीक है? और यहाँ पे sine square m square, sine square m और ये साइन एम स्क्वायर, ठीक है? हमें डेल्टा सिग्मा निकालना है। डेल्टा किस पे वेरी कर रहा है? आर पे वेरी कर रहा है, ठीक है? तो अगर हम इसमें सिग्मा लगाते हैं r r equal to zero से लेके एम तक है, तो बाकी और किसी एलिमेंट में नहीं है, तो डायरेक्टली आप क्या कर सकते हो, सिग्मा आर की सिग्मा जो है वो फ़र्स्ट रो में लगा सकते हो, क्योंकि उसी वाले पार्ट में क्या है, वेरिएबल है, ठीक है? ज़ीरो टू एम और ये r equal to zero to m, ठीक है? अब इसको अगर डिटरमिनेंट को सॉल्व करोगे तो फ़र्स्ट वाले सिग्मा की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ठीक है? सिंपल सा सिग्मा का नोटेशन है, तो ये m square minus one, M C R binomial में आपने किया होगा तो ये कितना हो जाएगा, two to the power m और ये value m plus one. Second row भी देखो आपका सेम उसी तरीके का है, ठीक है? तो यहाँ पे आपके पास क्या हो गया, दो रो हमारे पास सेम हो गए, ठीक है? दो रो अगर हमारे पास सेम हो गया, इसका मतलब इस डिटर्मिनेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ज़ीरो हो जाएगी, ठीक है? तो इस डिटर्मिनेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ज़ीरो। क्यों? क्योंकि यहाँ पे दो रो, ये रो और ये रो दोनों क्या है, सेम है, ठीक है? तो फाइनल आंसर हमारा कौन सा हो जाएगा, आपका ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है।